हेलो स्टुटेंग वेलकम तो मैं चैनल अलंगर आज में क्लास 10 का एक्सराइज 2 सिंपल इंट्रेस पार्ट 5 लेके आई हूं वेस्ट बेंगोल बोर्ड का तो चले स्टार्ट करते हैं 22 नंबर समसे 22 का वन नंबर यहां पर बताया है कि हम लोग को पहले समय बताना है यहां पर यह पहले बताया है फिर बोला है कि जो प्रिंसिपल है वो ट्वाइस हो जा रहे हैं अमाउंट में ठीक है तो मतलब अमाउंट प्रिंसिपल का ट्वाइस हो जाएगा तो किकने यह में होगा जो कि आपका इंट्रेस दिया हुआ है 6 whole 1 by 4% परसें चले निकालते हैं 22 का वन नंबर 22 का वन नंबर पिकोल्स कोश्यमार्क पिर लेट कर लेते हैं प्रिंसिपल बी रुपिस एक्स देर्फोर अमाउंट बी रुपिस 2 एक्स क्योंकि ट्वाइस बोल दिया है क्वेश्चन में और रेट दिया है आपका प्रिंसिपल बता है और रमाउंट बता है तो हम लोग इंट्रेस्ट क्यों हो जाएगा है यह आपका रेट हो जाएगा ठीक है यह हम लोग इंट्रेस्ट निकाल लेकिए पिंस बज बता है और रमाउंट बता है तो हम लोग इंट्रेस्ट क्यों हो जाएगा और पी है आपका एक्स और रेट है आपका 25 इंट्व फॉर ठीक है तो नेक्स सम्स पर आते हैं फॉर परसेंट एंड फॉर दिस अमल बाबू अन्वा इलिकम डिक्रीज़ बाई रुपीज सिक्स्टे लेट इस टिटर्माइन दा अमल बाबू स्प्रिंसिपल हम लोग यहां पर प्रिंसिपल करना है ठीक है जब अमल बाबू का इंकम घंड के साट रुप्या जो इंकम था उसे साट रुप्या घंड गया जो इंट्रेस्ट आता था यहां पर फाइन करते हैं हम लोग पहले कि 4 परसें में कितने पैसे आते थे उसके बाद 3 होल में 4 में कितने आएंगे ठीक है उसके बाद हम लोग इंडियूस कर देंगे दुनों को तो आपका एंट पर जाएगा तो चलिए सॉल्व कर लेता है प्रिंसिपल को एक्समान लेता हैं तो आपका रेट कितना दिया हुआ है पहले का 4 परसेंट इस 4 परसेंट और कहा दिया था टाइम में लोग 1 यह लेता है पर यहां पर इंट्रेस्ट निकालेते हैं आई को इस्टों अब काट भी सकते में निकार्ट रहने लेती हो फिर नेक्स्ट में निकालते हैं प्रिंस्पल आपका वही है एक्स पर्डेट हो जागा आपका 3 हो थ्री बाई 4 एधिस ट्वेल प्रेस्ट प्रिंटेस्ट फिर्टेंगाइब लुग में लुग कितना है एक्स है और फिर्टीन रॉट और ती है अपका 1 इंट्वेंट्रेट थीकाँ तो यह आपकाPyस जायगा यह अपका पैप से जाएगा थ्री टर्म्स में और यह 20 यह आपका हो गया यहां पर तो यह हम लोग इंट्रेस्ट निकाली है पहला इंट्रेस्ट था यह और दूसरा कंडिशन में यह तो यह दोनों को लोग साइड में लेग लेता है according to question तो आपर क्या होगा दोनों that means 4x by 100 माइनस किन्ना था 3x by 80 यह जो हम लोग का था इकोंस तो 60 के बढ़ा बर हो जाए ठीक है तो हम लोग इसको परेकार्टी रेते हैं ज्यादा बढ़ता रहागा 25 जो तो यह 25 जो जाएगा 15 x minus और यह आपका जाएगा 5 terms में 80 इंटो 400 इस 5 और इंटो 3 that means 15 x जाएगा इकोंस तो 60 तो यह आपका एक्स आगे इदर 400 इन मल्टिप्ल आजाएगा that is 24,000 24,000 तो देर 4 प्रिंसिपल इकोंस तो 24,000 तो यह आपका एंस समुजाएगा इचले नेक्स समस्पे आता है when the interest of some money in 4 years will be 8 whole upon 25 part of the principle let us determine it मतलब यहाँ पर आपको क्या बता दिया है आपका timing बता दिया है 4 years में जो आपका principle है उसका 8 by 25 part होता है आपका interest तो हम लोग को क्या निकालना है तो हम लोग को rate बताना है कि यह पर कितना rate होगा सो चलिए आपको find करता है तो हम लोग क्या कर देते हैं प्रिंसिपल माल लेता है let principle आपका interest होगा यह आपका interest होगा तो आपका 4 years that is 4 years और हम लोग को rate find करना को rate का इसका फर्मूला एक था है 100 into i all upon p into t एका 100 into i, i कितना है आपका? 8x all upon 25 बने 25 अपनी चलिए और p आपका कितना है? x और timing आपका 4 यह ठीक है यह एक 6 गंसी 4 सेट और यह पर वागा और यह 4 times वागा यह ठीक है? यह पर संट यह यह ठीक है? यह ठीक है? यह ठीक है? यह ठीक है? यह आपका उज़ाएगा rate नमब ट्रे का तो चलिए नेक्स अच पर आते हैं पर लोग रेत यहां बताना है और टामिंग बता दिया आपका 10 यह और बोला है कि जो इंट्रेस्ट है वहा एमाउंट का 2 वाइ फिफ्थ पार्ट है ठीक है कि अब लोग को यहां पर आमाउंट माल लेते हैं पहले तो शेलिए पार्ट करते हैं बुबुबुबुब इंट्रेस्ट ढाच रिफाटल है ऑर रुबुबा जिन्ट्रेस्ट बेत वित् है तोट रूपीत अप् Rapid मेंट्रेस्ट घर स्टीक है या माल इत इंट्रेस्स्याए ऑर तहिसे मेंट्रेस्ट इंट्रेस्ट हो गया और तर फिट्च टेर्स्ट आया अब लोग का 10 यहां 9分 निकालना है यहां फ़ाइब CFRbook निकालना यहां ठीम से को डिकल सकते हैं ध्यूम्ण जानते हैं इसक़्ी प्लस पी इस प्लड़ी वह कहें जो पिक rah आपका कितना है एक्स अधर माईनस के तो ऌश्य आपका principle हो जा रहा है 3x by 5 और हम लोग को rate आना है तो आपको rate का फर्मुला नॉर्बल वही वाला यूस करेंगे 100 इंटु 5 उल अपन P इंटु T that is 100 इंटु 2x उल अपन 5 इंटु P आपका कितना है 3x इंटु 5 उपर में वेज़ दिमें उसका पर और तैमिंग कितना है आपका 10 years 5 5 cancel के लिए एक से कैंचल हो जाएगा 00 cancel हो जाएगा यह अपका क्या बच गया 2 बच गया और 10 बच गया that is 20 by 3 20 by 3 percent आपके 6 1 2 by 5 percent यह आपका हो चाहएगा rate तो चलिये last sums पे आते हैं sorry here number 4 था yeah last sums पे number 5 number sums पे आते हैं इस चैप्टर का last sum से number 5 so question let us determine the money for which monthly interest rupees 1 having the rate of simple interest of 5 percent per annum आते हम लोगों को यहां पर principle बताना है कि क्या होगा अगर इंट्रेस्ट एक रूपया एक मन्त का तो बारह मन्त का होगा आपका 12 rupees हर एक मन्त में एक रूपय है that means one year में 12 month to 12 month that is one year में आपका 12 rupees आपका इंट्रेस्ट आएगा ठेक है और rate आपका दिया हुआ है पर यह नम 5 percent तो आपको पिंस्पल निकाना है यह भी नम्बर 5 और यह दिया हुआ है 5 percent और इंट्रेस्ट 1 rupees per month ठीक है तो 12 रूपीज इन 1 एक है वन येर में आपका 12 रूपीज वह जाएगा क्योंकि 1 एर गस्टो 12 मन्थ थीक है तो हम लोग को क्या बताना तो प्रिंसिपल बताना तो प्रिंसिपल हम लोग तामिंग आपका दिया है तो प्रिंसिपल एकल्स तो 100 इंटो आई होल अपका आपका आपका इंटो तो आज का वीडियो हम लोग इतना ही छोटा रखेंगे अगर आपको कुछ मीटाउट होगा इस chapter से फिर अदर शेप्टर से या फिर को भी चैप्ला को चाहिए होगा तो आप comment box में comment करेंगा मैं जरूर आपका reply करूंगी और थांक तो लाइक करें और अपने दोस्तों को फॉर्वर्ड कर दें ताकि उन्हें भी हल्प हो थैंक यूँ